ड्रग्स, शराप, तंबाकू, आदिकिल लगी भी है और उसका उच्चार केंद्रे जो है उससे आप क्या पिक्षा कर सकते हैं उसके बारे में थोड़ी बात में करने वाला हूं गांजा, लग्यानाबीज, मेरी जो आना, फिर ब्राउन शुगर, शराब में सब तरह के अलकोहल, अलकोहली ड्रिंक्स आते हैं और तंबाकू, तंबाकू आपको पताएं तोबैको, उसमें निकोटिन है और वो आता है तो इसके बारे में बात करूंगा मेरा ना में पक्ड़ेकर में मनोविकार सेख स्रोग सम्मोह हुनता था व्यसनम मुक्चतन्यो, अकोला में पिछले एक तालिस साल से प्रैक्टिस करूंगा कि कोई भी चीज की लड्ड जो है, वो कोई भी ड्रक्स की हो, मैरी जो आना हो, चरस हो, कहना भी है, अफू है, अफीम है, या क बार बार डोपामीन सिक्रिशन होता है, और डोपामीन सिक्रिशन का जो मजा है, वो मजा लेने के लिए, वो लोग बार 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 लगा के लेते हैं, और फिर एक बार लग गई तो फिर वो मजा नहीं है, तो उसका विड्रॉल आता है, और फिर वो विड्रॉल में वो बार बार वही विचार आएंगा और आदमी काम नहीं कर पाएंगा, तो एक तो mentally आप dependent हो जाते हो, मतलब कोई व्यक्ति dependent है mentally, और दूसरा है वो फिजिकली भी dependent होजा, अब फिजिकली dependent मतलब हात कापना, छांती में शिने में धर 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 होना, घबरहाट बेचे नहीं इदर से उदर, इदर से उदर restlessness है, नीन नहीं आना, भूक नहीं लगना, उल्टियां होना, पसी नहीं आना, प्लेड प्रेशर लोग हो जाना, ऐसी शारिक withdrawal symptoms भी आपको दिखाई देते हैं, और फिर वो ऐसा हो गया तो लिये भी ना, उसको ठीक लगता ही नहीं, तो फिर बाहर बाहर जाके भीक मंगेंगा, लोगों को बोलेंगा मेरी मा मर चुकी है, उसका अंटिविदी करना है, पैसा दो, मतलब यहां तक देखाए मैंने, कुछ भी जूट बोलते हैं, पैसा लेंगे और वो पीएंगे, ब्राउन शुगर वाले लोग जो ऐसे हैं, ब्राउन लेनी पड़ती है, रिलेटिवस की, उनके घरवालों की जिम्मेदार है, और उनकी कंसेर्ण लेके फिर हम भरती कर, रियाइब सेंटर में होता गया है, ओपन यह थे हॉस्पिटल रहा, ओपन, तो फिर वाहर से पेशेंट भाग जाना है, उसको तो बंद रखना पड़ता ह निन ही है, और उसको काफी सारे मेडिसिंई दिये जाते है जिसके वजह से उसको जो रिसलेसने से घबराढ़ है, बेचे नी यह, पसी स्टेट्यृट्विक व चार दिन बहुत कृडिकल रहते और एक बार चार दिन उसकी निकल गए शुरू के क지만 एंद्रौल शिंटम्स मांसिक और शिर्ग बाद में पिर उसनने के मूर फिर बाद में हम साइकोठेृपी करेंगे फिर उस ? जो जो 12 सेफ से है उस की असकी प्राथना है उसके लिए उनको गृब में बिठाते हैं फिर जिनको जिनको उन्होंने तकलीब दिया उनको कॉँक बाध में फिर फूजर में करना के जाता है कि वह एक स्थे ग्रूप में आरा ये फिर जो बिद शोने संपे तो प्रेड़ गोने करेंगे मिनुखर करना बोगहल चालू कि इसमें दायसलिफिराम, नेलटरागजन, और कैमपरसॉल, ये तीन दवाईया है जो हम देते हैं, और उसमें क्या होता है, एक तो उनको शराब पिने की इच्छा नहीं होती, शराब पी लिया तो मजा नहीं आता है, और मजा भी नहीं तब ही पी लिया, तो बहुत सारी रियक्शन आ तो इक तो इच्छा भी नहीं होती, मजा भी नहीं आता या डर से पीता भी नहीं है, एक साल तक ये दवाई उसको लेनी पड़ती है, ताकि उसको डर है कि मैं प्योंगा तो मेरे को रियक्शन आएगा, और उसको प्रोटेक्टेड एंवाइरमेंट में, मतलब वही एंवा जो छोड़ने की इच्छा होती है, और जो छोड़के इकट आके एक दूसरे को सपोर्ट करते हैं, वहाँ बैठो और वहाँ अपना इलाश्का, तो इस तरह का है, आपको ये ऐसा लगा कि नहीं हमको यह यहाँ पेशन को रखना है, तो डेफिनेटली आप नीचे नंबर द जो सालों की है, सालों की लगे चार देर में किसी कह शूटेगी, वैसा 90-90 डेज उसको डेडिक्शन प्रोग्राम में रहना जरूरी है, नहीं तो कम से कम साथ दिन, नहीं तो तो तीस दिन, तो यह सब करते हैं तो डेफिनेटली शराब शूट जाएंगे और एक आदमी के पीछे, बीस लोगों की जिन्दगी खराब होती रहती, एक शराबी है उसके बीचे बीस, लोग आपका भी करता है, जो आपके संपर्क में जितने भी लोग है, उनको बोलो, यह इलाज है, और यह इलाज आप करो, जो बोलता है कि नहीं मेरे को जरुत नहीं है, इलाज करन ही जरूरी है, आप सभी को शेर करो, यह चैनल को सब्सक्राइब करो, लाइक करो, आप लोगों का ख्याल रखो, कि नहीं आपके आजुबाज में बहुत सारे लोगे जो पी रहे, उनका परिवार का ख्याल रखो, आपका ख्याल रखो, क्योंकि सभी लोग हमारे लिए Thank you very much.